हेलो स्टूडेंट, आज के क्लास में हम engineeringmathematics के linear algebra का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे GATE हो गया, NET हो गया, PSU हो गया, ये सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और भी कई सारे हैं। पहला क्वेश्चन जिसमें से हमारा पहला क्वेश्चन आता है, जिसमें से पहला क्वेश्चन हमारा आता है, for matrix of same dimension M N and scalar C, which one of these properties does not always hold. अब हम जानते हैं कि जो मैट्रिक्स होता है, मैट्रिक्स के अंदर जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं दो मैट्रिक्स का, तो उसमें क्या होता है, मैट्रिक्स ऑफ मल्टीप्लिकेशन वो, अ, प्रोडक्ट रूल को फुलफिल नहीं करता है। इसका मतलब है एम एन जो है not equal to N M का आएगा, तो यही हमारा ऑप्शन डी नंबर आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, given a system of equation x plus 2y plus 2z is equal to b1 और दूसरा इक्वेशन हमारा है 5x plus y plus 3z is equal to b2, which of the following is true its solution। अब इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले इसका एक, अ, कंडीशन होता है कि rank of A is equal to, अब हम क्या करते हैं, ए और ये जो बी वन बी टू है इसको साथ लेके जब सॉल्व करते हैं तो उसको सी कहा जाता है। तो rank of A is equal to rank of a C होता है। तो उस केस में कहते हैं कि ये सॉल्यूशन जो होगा वो या तो यूनिक होगा या तो इनफाइनाइट होगा। अब क्या होता है, यूनिक का कंडीशन होता है कि नम-, अ, rank of A is equal to rank of a C is equal to R. R मतलब अननोन, मतलब इसमें कितने वेरिएबल्स यूज किए गए हैं, जैसे एक्स वाई जेड यूज किया गया है तो 3 वेरिएबल्स इसमें यूज किए गए हैं। तो जो इस इक्वे ये जो हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो रैंक ए का रैंक जो आएगा वो 2 आएगा और रैंक ऑफ अ सी भी जो आएगा वो 2 आएगा, लेकिन जो इसमें नंबर ऑफ अननोन्स हैं वो 3 हैं। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर जो है rank of A is equal to rank of a C less than R होगा, आर मतलब नंबर ऑफ अननोन्स। तो इसका मतलब है इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बी होगा, क्योंकि यूनिक सॉल्यूशन तो होगा ही नहीं और नो सॉल्यूशन का कंडीशन होता है rank of A is not equal to rank of a C, तो ये हमारा सी भी नहीं होगा तो डी भी नहीं होगा, इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो हमारा बी हो गया। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, which of the following statement is true for all real symmetric matrices। अब क्या होता है कि जो रियल मैट्रिक्स का हम आइगन वैल्यू निकालेंगे वो रियल ही होगा, सिंपल सी बात है, और रियल में कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है उसके वैल्यू, तो इसीलिए इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, the following system of equation x one plus x two plus two x three is equal to one के, और दूसरा इक्वेशन है x one plus two x two अगला क्वेश्चन हमारा है the following system of equation x one plus x two plus two x three is equal to one k. दूसरा इक्वेशन है x one plus two x two plus three x three is equal to one k. तीसरा इक्वेशन है x one plus four x two plus a x three is equal to four k. Has unique solution, the only possible value for a a is, मतलब क्या होगा ए का वैल्यू वो हमें पूछ रहा है। अब क्या है, यूनिक का कंडीशन होता है। अभी ऊपर मैंने एक क्वेश्चन में यही चीज बताया था, इसका कंडीशन क्या कि rank of a is equal to rank of a C होता है, तो उस केस में कहते हैं कि इसके या तो यूनिक सॉल्यूशन होंगे या तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। अब बात आती है कि यूनिक का क्या कंडीशन होता है, तो यूनिक का कंडीशन होता है कि rank of a is equal to rank of a C is equal to number of unknowns. तो जो अगर हम इसका रैंक ऑफ ए निकालेंगे तो वो भी थ्री आएगा, रैंक ऑफ अ सी निकालेंगे वो भी थ्री आएगा, और इसमें नंबर ऑफ अननोन्स जो हैं वो भी थ्री हैं। इसका मतलब है कि ये यूनिक सॉल्यूशन देगा। उसके बाद क्या करेंगे, ए जो हमारा आएगा उसको, सॉरी सी जो हमारा आएगा उसको अपर ट्रायंगुलर बना लेंगे। अपर ट्रायंगुलर का मतलब हुआ डायगोनल के नीचे वाले जो भी एलिमेंट्स होगा उसके अंदर वो सारे को हम जीरो कर देंगे। तो उससे हमें हेल्प मिलेगा कि लास्ट वाले इक्वेशन थ्री से हमें एक्स थ्री मिल जाएगा और इक्वेशन टू से हमें एक्स टू मिल जाएगा और इक्वेशन वन से हमें एक्स टू एक्स थ्री का वैल्यू डाल देंगे तो एक्स वन मिल जाएगा। तो जब वो कंडीशन हम कर, लेके आएँगे तो फिर क्या होगा कि यहाँ जो एक्स वन का कॉफिशियंट वन है और एक्स टू का कॉफिशियंट फोर है और एक्स थ्री का कॉफिशियंट ए है, तो जो ए, ए है उसके जगह जब हम सॉल्व करेंगे तो देखेंगे ए माइनस फाइव करके आ जाएगा, ए माइनस फाइव करके इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर क्या है, यूनिक सॉल्यूशन है, तो इसलिए वहाँ पे हम लिखेंगे a minus five is not equal to zero. तो, तो इसका जो आंसर होगा, मीन्स इसका मतलब हुआ कि ए जो है नॉट इक्वल टू फाइव होगा। मीन्स क्या है कि पहला तो होगा ही नहीं जीरो, दूसरा भी नहीं होगा आइदर जीरो और वन, तीसरा भी नहीं होगा, चौथा होगा कि एनी रियल नंबर होगा सिर्फ पाँच को छोड़ के। तो इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो गया वो डी नंबर हो गया। अब अगला क्वेश्चन हमारा है the system of equations given below has x plus two y plus four z is equal to two k. दूसरा इक्वेशन है four x plus three y plus z is equal to five k. तीसरा इक्वेशन है three x plus two y plus three z is equal to one k. अभी पिछले वाले क्वेश्चन में भी यही मैंने बताया है कि अब क्या होता है, यूनिक सॉल्यूशन का, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन का, उसके बाद नो सॉल्यूशन का कंडीशन होता है कि rank of a is equal to rank of a C आता है, तो उस केस में दो पॉसिबिलिटी होता है कि या तो यूनिक सॉल्यूशन होगा या तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा। तो यूनिक का कंडीशन होता है कि rank of A is equal to rank of a C is equal to number of unknown तो उस केस में यूनिक सॉल्यूशन होता है। लेकिन जब rank of A is equal to rank of a C less than number of unknowns होते हैं तो उस केस में मेनी सॉल्यूशंस होते हैं। और अगर rank of A is not equal to rank of a C होता है तो उस केस में कहते हैं कि इसमें कोई सॉल्यूशंस नहीं होंगे। तो जो ये क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे तो इसमें रैंक ऑफ ए जो आएगा वो भी थ्री आएगा, रैंक ऑफ अ सी आएगा वो भी थ्री आएगा, और जो नंबर ऑफ अननोन्स है वो भी दिख रहा है कि थ्री है। इसका मतलब है कि ये हमें एक यूनिक सॉल्यूशन देगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हमारा ए नंबर हो जाएगा। और ये सीरीज आगे भी ऐसे ही चलते रहेगा।